नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ पिछले दिनों में लिस्टिंग होना, मतलब लिस्टिंग हो चुके हैं एक ipo के बारे में। जो ipo आया था नवंबर में, नवंबर आ, का फर्स्ट वीक में ipo ओपन, मतलब ओपन हुआ था और मार्केट में लिस्टिंग हुआ पिछले दिनों में, मतलब फ्राइडे का दिन मार्केट में लिस्टिंग हुआ था। तो कंपनी ने एक अच्छा खासा लिस्टिंग गेन दिखाया, मतलब एक अच्छा खासा आपको प्रॉफिट दिया। जितने सारे इन्वेस्टर को इन्वेस्ट इन, जितने सारे इन्वेस्टर, जितने सारे ipo खरीदारी कर पाए थे, मतलब ipo जिसको मिला था वो अच्छा खासा एक प्रॉफिट पाया। तो ipo का जब डिटेल्स में बता रहा था तब से मैं आपको बताया था कि ipo एक अच्छे खासा आने वाला है और अच्छा खासा आपको प्रॉफिट मिलेगा। हाँ, ये भी कहा था कि कितना प्रॉफिट मिलेगा वो तो पता नहीं, मगर आपको प्रॉफिट जरूर देने वाला है, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल ही कुछ ऐसे इस, इस तरीके से है। तो ipo लिस्टिंग हो चुके हैं, आप आपको इन्वेस्टमेंट का बारी है, मतलब आप इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्ट करेंगे कि नहीं करेंगे उसके ऊपर यहाँ पे सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के ipo के बारे में। तो जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ वो आप देख सकते हैं Sapphire Foods इंडिया लिमिटेड। तो Sapphire Foods जो इंडिया लिमिटेड है उसी का ipo लिस्टिंग हो चुका है पिछले दिनों में, फ्राइडे के दिन। देखिए आप, आप कहेंगे सर यहाँ पे नाइन परसेंट का गिरावट हुआ है, ऑब्वियसली नाइन परसेंट का गिरावट हुआ है, मगर कंपनी प्रॉफिट देकर ही आपको गिरावट दिखाया। मतलब जितने सारे इन्वेस्टर को ipo मिला था, मतलब ipo खरीदारी कर पाए थे, उसको एक प्रॉफिट जबरदस्त मिला। क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं दिग्गज वेबसाइट के न्यूज़ के माध्यम से आपको दिखा दूं, Sapphire Food jump 17% on doubts, should investor had और होल्ड और बुक प्रॉफिट। मतलब जितने सारे इन्वेस्टर है जो ipo खरीदारी किए थे उसको 17% का प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला। तो प्रॉफिट देने के बाद स्टॉक ने गिरावट किया वो तो बात के बात है, क्योंकि मार्केट डाउन ट्रेंड में था तो इसलिए बेरिश रन में इस स्टॉक को भी गिरावट देखने को मिला। तो लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के ऊपर क्या राय होने वाला है उसके बारे में दिखाऊंगा। उससे पहले आपको कंपनी का परफॉर्मेंस दिखा देता हूँ, बाद में मैं चार्ट पैटर्न में जाकर आपको सारे डेटा क्लियर कर दूंगा। तो कंपनी का ipo के यहाँ पे डिटेल्स आपको एक बार एक बार दिखा दूँ। यहाँ पे देखिए कंपनी का ipo के जो प्राइस रेंज बैंड था वो 1120 से 1180 का प्राइस रेंज बैंड में था, मतलब इस प्राइस रेंज के अंदर आपको खरीदारी करना था। तो आप इस टाइप इस प्राइस के अंदर आपको ipo मिला था तो आपको कितना फायदा हुआ वो भी देख लीजिए। इस कंपनी का जो हाई था, मतलब जो हाई किया था, आप यहाँ देख सकते हैं इसका हाई था करीबन 1378। मुझे जो ये हाई बार लग रहा है वन थाउजेंड three sorry one thousand three hundred seventy eight, मतलब यहाँ पे जो हाई था इस हाई को अचीव किया, मतलब यहाँ पे आपको ज़बरदस्त प्रॉफिट हुआ, करीबन 17% का आपको रिटर्न मिला। तो इतना अच्छा खासा रिटर्न आपको मिलने का आ, कारण तो जरूर था क्योंकि कंपनी में बहुत पोटेंशियल था। पोटेंशियल मतलब कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा खासा था। हाँ, थोड़ा सा कंपनी फाइनेंशियल डिपार्टमेंट में देखा जाए कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी था, मतलब अभी भी प्रॉफिट नहीं हो रहा था, मगर कंपनी का बिजनेस मॉडल के हिसाब से ज़बरदस्त बाइंग हुआ, उसी के लिए यहाँ पे अच्छा खासा एक लिस्टिंग गेन देखने को मिला। तो कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी देखिए अभी भी एक मिड कैप टाइप कंपनी है, उतना बढ़िया कंपनी भी नहीं है। कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटी अभी भी नेगेटिव में है, कंपनी का रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों ही नेगेटिव में है। कंपनी का price range sorry current price अभी 1200 है। कंपनी डिविडेंड तो यहाँ पे मार्केट में नया है तो अभी तक डिविडेंड नहीं देखने को मिलेगा। कंपनी का बुक वैल्यू देखिए 72 है। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से कोई भी पॉज यहाँ पे मुझे देखने को नहीं मिला। तो जितने सारे कॉन्स हैं यहाँ पे देखिए ज़्यादातर कॉन्स यहाँ पे नेगेटिव में है। यहाँ पे देखिए बुक वैल्यू के ऊपर ट्रेड कर रहा है, कंपनी का इंटरेस्ट रेशियो भी ख़राब है, कंपनी का लो रिटर्न इक्विटी भी है और साथ ही साथ कंपनी का अर्निंग ग्रोथ भी बहुत कम है। तो कंपनी जिस फील्ड में काम करते हैं कंपनी आ, उस मतलब एक्चुअली डिलीवरी सेक्टर में और रेस्टोरेंट सेक्टर में काम करते हैं, तो उसके रैंकिंग के हिसाब से कंपनी थर्ड नंबर पोजीशन में आ चुके हैं। कंपनी का यहाँ पे क्वार्टर बेसिस आपको रिजल्ट दिखा दूँ, यहाँ पे देखिए हर क्वार्टर में आपको लॉस देखने को मिलेगा। और कंपनी का देखिए साल भर की परफॉर्मेंस दिखा दूँ, देखिए फोर्टी कर, फोर्टी वन करोड़ का लॉस, फोर्टी फाइव करोड़ का लॉस, वन हंड्रेड फिफ्टी एट करोड़ का लॉस, नाइन्टी एट करोड़ का लॉस। देखिए इतना लॉस होने के बाद भी कंपनी ने क्यों लिस्टिंग गेन में इतना शानदार परफॉर्मेंस क्यों दिया। देखिए आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, जोमेटो अगर लॉस होने के बाद भी अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकते हैं तो इस कंपनी भी दे सकते हैं, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल जो है उसके हिसाब से बहुत लोगों को यही लगता है कि कंपनी फ्यूचर में बहुत अच्छा खासा काम करने वाला है, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल ही ऐसे है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है इसके पास, साथ ही साथ आप पिज़्ज़ा हट और यहाँ पे बर्गर और बहुत सारे कंपनीज इसके अंदर पड़ते हैं। जितने सारे अमी फूडक मतलब जितने सारे अमी फूड इस कंपनी के अंदर आते हैं। तो इस टाइप कंपनी फ्यूचर में ऑब्वियसली ग्रोथ करेगा। अभी तो इस कंपनी में उतना पोटेंशियल मुझे देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस अभी भी नेगेटिव में है। तो मैं जब ipo आया था तब आपको बताया था कि कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको दे तो देंगे, मगर कंपनी का उतना पोटेंशियल नहीं है जिस तरीके से कंपनी लिस्टिंग होने के बाद भागना चाहिए। तो इस कंपनी के ऊपर आपको फोकस होना चाहिए, मगर अभी निवेश करने के लिए कोई भी राय मैं नहीं दूंगा, क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस अभी भी नेगेटिव इशू में मुझे देखने को मिला है। साथ ही साथ कंपनी का देखिए रिजर्व के बारे में बात करूँ तो कंपनी का रिजर्व भी देखिए कितना अप्स एंड डाउन चल रहा है। कंपनी का रिजर्व हमेशा बढ़ना चाहिए कंपनी का। अब 2018 में 436 करोड़, 19 में कम हो गया 429 करोड़, 2020 में फिर से बढ़ा फोर, 474 करोड़, उसके बाद 2021 में 427 करोड़। अभी जो करंट सिनेरियो है वहाँ पे 409 करोड़ है। तो देखिए किस तरीके से परफॉर्मेंस हो रहा है, बहुत सी अप्स एंड डाउन मूवमेंट देकर यहाँ पे परफॉर्मेंस हो रहा है। तो आप इस कंपनी में निवेश करना चाहते हैं तो इसके लिए सारे डेटा आपको देखना चाहिए। कंपनी का कर्जा देखिए 31 करोड़ था 2018 में, 2019 में सिक्सटी नाइन्टी सिक्स करोड़ हो चुके हैं। 2020 में तो ज़बरदस्त कर्जा बन चुके हैं 646 करोड़, 2021 में 645 करोड़, 2021 जो करंट सिनेरियो है वो 672 करोड़ का कर्जा है। तो इतना कर्जा लेके कंपनी चल रहा है और इतना डाउनफॉल है, तो मेरे हिसाब से कंपनी में अभी भी आपको दूरी रहना चाहिए। अभी भी कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी तक नहीं आया, कौन सा कौन सा इन्वेस्टर यहाँ पे इन्वेस्ट किया वो आपको इतना जल्दी नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी का आ, हाल ही में लिस्टिंग हुआ है, तो इतना जल्दी कौन सा कौन सा इंस्टीट्यूशन यहाँ पे परफॉर्मेंस कर रहा है तो आपको देखने को नहीं मिलेगा। मैं एक चीज़ आपको जरूर कहूँगा, यहाँ पे आप देख पाएंगे प्रोमोटर के बाद ज़्यादातर पब्लिक सेक्टर यहाँ पे ज़्यादातर खरीदारी करेंगे। तो कंपनी का चार्ट पैटर्न के बारे में एक बार दिखा दूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का चार्ट पैटर्न किस तरीके से ओपन होने के बाद यहाँ पे तेजी से गिरावट हुआ, वो भी वॉल्यूम के साथ। इतना ज़बरदस्त सेलिंग हुआ। तो यहाँ पे सेलिंग जो हो रहा है, सेलिंग का वॉल्यूम, इस वॉल्यूम के हिसाब से मुझे इस कंपनी का डाउन टर्न फॉल दिख रहा है। देखिए आपको पॉजिटिव मतलब पॉजिटिव वॉल्यूम जो आपको अप टेन दिखाने वाला वॉल्यूम आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिला, मतलब कंपनी का टेन जो है वो अभी भी नेगेटिव टेन में है, अभी भी डाउन भी हो सकते हैं। तो वो तो क्या होगा बात के बात है, आप लॉन्ग टर्म निवेशक है तो आपके लिए मैं एक ही बात कहूँगा, इस टाइप कंपनी से अभी तो आप दूरी रहिए। जोमेटो के ऊपर भी मैं आपको मैं बहुत बार बता चुका हूँ, जोमेटो बहुत बढ़िया कंपनी है, लार्ज कैप कंपनी है, एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है और वो बहुत सारे कंपनीज के साथ जुड़े हुए हैं, तो उसका फिगर चेंज हो सकता है कभी भी। तो जोमेटो के ऊपर आपको मैं निवेश करने के लिए राय दिया हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, मगर इस कंपनी के ऊपर मैं राय अभी नहीं दूंगा क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस मुझे अभी भी बहुत ख़राब परफॉर्मेंस देखने को मिला है।
तो आप खुद रिसर्च करिए, उसके बाद आपको लगे कि हाँ मैं भी गलत हूँ, मैं भी गलत जा सकता हूँ, तो आप खुद निवेश कर सकते हैं। खुद निवेश करने से पहले प्लीज़ सारे डेटा आप चेकआउट करिए, क्योंकि आपको पोर्टफोलियो उसी तरीके से बनना चाहिए जो आप फ्यूचर के लिए बनाना चाहते हैं। आप कभी भी नहीं चाहेंगे कि आपको पोर्टफोलियो फ्यूचर में नेगेटिव में रहे, तो उसी तरीके से पोर्टफोलियो बनाइए, उसी तरीके से आपको अच्छा खासा स्टॉक बाइंग करिए। आपको रिस्क लेना ही है तो इस टाइप कंपनी के ऊपर आप जोमेटो के ऊपर रिस्क ले सकते हैं। तो आप देखिए सफ़ायर जो कंपनी है तो वो भी एक फूड डिलीवरी कंपनी है, एक फूड प्रोडक्शन मतलब फूड के ऊपर काम करते हैं, अमी फूड के ऊपर काम करते हैं। जोमेटो को भी उसी तरीके से काम करते हैं। तो आपको निवेश करना ही है तो आप मैकडोनल्ड में ऊपर करिए, आप जोमेटो के ऊपर भी जा सकते हैं, क्योंकि अभी भी मैं ये नहीं कहूँगा कि जोमेटो ऊपर बहुत ज़्यादा निवेश करिए। जोमेटो अभी भी नेगेटिव रिजल्ट दिखाते आए हैं, फिर भी कंपनी रॉकेट की तरह भाग रहे हैं। उसके पीछे बहुत सारे रीज़न है, वो रीज़न मैं आपको वीडियो करके बना के दिया, तो आप वो वीडियो देख चुके हैं। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।